साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 या इंग्लिश में कहें तो Economic Survey 2023-24 के बारे में बात करेंगे और आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 की जो मुख्य बातें हैं उसको संक्षेप में यहाँ पर हम लोग देखेंगे। यह वीडियो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। आगे बढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर आर्थिक सर्वेक्षण होता क्या है और इसे तैयार कौन करता है, ठीक है, और इससे क्या पता चलता है। तो सबसे पहले हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में बात करें तो आर्थिक सर्वेक्षण या Economic Survey जो है प्रत्येक वर्ष वित्त मंत्रालय भारत का आर्थिक सर्वेक्षण नामक एक रिपोर्ट प्रकाशित करता है। ध्यान रखिएगा, प्रत्येक वर्ष जो है वित्त मंत्रालय भारत का आर्थिक सर्वेक्षण नामक एक रिपोर्ट प्रकाशित करता है और यह रिपोर्ट आमतौर पर या सामान्यतः संसद में केंद्रीय बजट, जो केंद्रीय बजट होता है उसको पेश किए जाने से एक दिन पहले आती है। तो यह जो आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 है ये 22 जुलाई 2024 को संसद में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया। यहाँ एक चीज और ध्यान रखिएगा कि संविधान में बजट शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है। बजट के लिए क्या शब्द इस्तेमाल किया गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण या इंग्लिश में कहते हैं एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। बजट शब्द का इस्तेमाल संविधान में नहीं है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया है, ठीक है, कि क्या संविधान में बजट शब्द का इस्तेमाल है? तो नहीं, संविधान बजट शब्द का इस्तेमाल नहीं, बल्कि वार्षिक वित्तीय विवरण का। और ये कहां पर इस्तेमाल किया गया है, इस शब्द का उल्लेख है अनुच्छेद 112 में इसका उल्लेख किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं, ये जो आर्थिक सर्वेक्षण है इसे तैयार कौन करता है? तो आर्थिक मामलों के विभाग, देखिए जो वित्त मंत्रालय है उसके तहत कई सारे विभाग आते हैं, तो उसी में से एक विभाग है आर्थिक मामलों का विभाग। तो आर्थिक मामलों का विभाग का जो अर्थशास्त्र प्रभाग है, अर्थशास्त्र प्रभाग जो है वो मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में यह रिपोर्ट यह रिपोर्ट जो है तैयार करता है। तो ध्यान रखिएगा कौन सा विभाग तैयार करता है, तो वित्त मंत्रालय का आर्थिक मामलों का विभाग तैयार करता है। और यह जो रिपोर्ट होती है, जो आर्थिक सर्वेक्षण है, ये क्या बताता है? तो यह पिछले 12 महीनों के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या हुआ इस पर नजर डालता है और यह भी बताता है कि चालू वर्ष में जो वर्ष चल, जो वित्तीय वर्ष चल रहा है उसमें अर्थव्यवस्था कैसा प्रदर्शन करेगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा जो बजट होता है आपका वो अगले एक साल में सरकार क्या-क्या करेगी, किन योजनाओं पर कितना खर्च करेगी, इन सब के बारे में विवरण दिया जाता है बजट में। जबकि आर्थिक सर्वेक्षण जो है पिछले 12 महीनों में अर्थव्यवस्था ने क्या किया है या अर्थव्यवस्था में क्या हुआ है उसका एक विवरण प्रस्तुत करता है, ठीक है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि जो बजट होता है, बजट में क्या लिखा जाता है, केंद्रीय बजट 2025-26 लिखा जाएगा, 2025-26 लिखा जाएगा, जबकि सॉरी 2025-26 नहीं 2024-25 लिखा जाएगा, जबकि आर्थिक सर्वेक्षण क्या है 2023-24, ठीक है। ये एक साल पहले का होता है और वो एक साल आगे, मतलब 2000 जो बजट आएगा वो केंद्रीय बजट 2024-25 लिखा जाएगा, जबकि आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 लिखा जाएगा।
यहाँ ध्यान रखिएगा कि आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट भारतीय अर्थव्यवस्था की मौजूदा स्थिति का एक स्नैपशॉट भी देती है। इस स्नैपशॉट में क्या होता है, इसमें अर्थव्यवस्था के आकार मतलब जीडीपी, मुद्रास्फीति मतलब इन्फ्लेशन, नौकरियों और व्यापार जैसी चीज़ों के बारे में जानकारी शामिल होती है। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि भारत में पहली बार आर्थिक सर्वेक्षण 1950-51 में पेश किया गया था। उस समय इसे केंद्रीय बजट के साथ ही पेश किया जाता था। वर्तमान में क्या होता है कि आर्थिक सर्वेक्षण बजट से अलग प्रस्तुत किया जाता है, परंतु उन्नीस सौ पचास इक्यावन में क्या था, ये बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता था। लेकिन उन्नीस सौ चौंसठ, नाइनटीन सिक्सटी फोर के बाद, मतलब 1964 तक इसे केंद्रीय बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता था। 1964 के बाद से इसे बजट के साथ पेश ना करके इसे अलग से पेश किया जाने लगा, जो वर्तमान में भी यह परिपाटी चली आ रही है। अब हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 की जो मुख्य बातें हैं उसको यहाँ पर देखते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सोमवार अर्थात 22 जुलाई 2024 को लोकसभा में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 पेश किया। आर्थिक सर्वेक्षण में कहा गया कि भारत की नीतियों ने चुनौतियों का कुशलतापूर्वक सामना किया और वैश्विक अनिश्चितताओं के बावजूद मूल्य स्थिरता सुनिश्चित की। इसके अतिरिक्त ये कहा गया कि स्थिर स्थिति में भारत है, मतलब भारत की अर्थव्यवस्था जो है स्थिर स्थिति में है। भारतीय अर्थव्यवस्था ने तमाम बाहरी चुनौतियों के बावजूद फाइनेंशियल ईयर 2023 में हासिल की गई गति को फाइनेंशियल ईयर 2024 में भी जारी रखा है। इसके अलावा भारत ने अपनी पोस्ट कोविड रिकवरी को भी मजबूत किया और नीति निर्माता वित्तीय और मौद्रिक मोर्चे मोर्चे पर आर्थिक व वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित कर रहे हैं। गौरतलब है कि भारत की वास्तविक जीडीपी 8.2 परसेंट बढ़ी है, से बढ़ रही है, जो फाइनेंशियल ईयर 2024 की तीसरी और चौथी तिमाहियों में 8 परसेंट से अधिक रही है। ठीक है, आगे बात करते हैं खुदरा महँगाई पर नियंत्रण के संबंध में। वैश्विक समस्याओं, सप्लाई चेन में व्यवधान और अनियमित मानसून से उत्पन्न मुद्रास्फीति के दबावों को प्रशासनिक और मौद्रिक नीति के जरिए कुशलता से संभाला गया। इसके परिणामस्वरूप फाइनेंशियल ईयर फाइनेंशियल ईयर 2023 में 6.7 परसेंट के स्तर पर रही खुदरा खुदरा महँगाई दर फाइनेंशियल ईयर 2024 में घट करके कितना रह गई है, 5.4 परसेंट रह गई है। 2023 में कितना था, 6.7, 2024 में कितना हो गया है, 5.4 रह गई है। ठीक है, आगे देखते हैं खाद्य पदार्थों पर बढ़ती महँगाई के बारे में। तो आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया है कि उपभोक्ता खाद्य मूल्य सूचकांक, जिसे जिसे शॉर्ट में सी एफ पी आई कहते हैं, के आधार पर फाइनेंशियल ईयर 2022 में 3.8 परसेंट और फाइनेंशियल ईयर 2023 में 6.6 परसेंट रही खाद्य महँगाई फाइनेंशियल ईयर 2024 में बढ़ करके 7.5 परसेंट हो गई। मतलब आर्थिक सर्वेक्षण ये बता रहा है कि जो खाद्य महँगाई है वो बढ़ी है, जो दो वर्षों में 97 परसेंट की वृद्धि बताती है। सर्वेक्षण के अनुसार वृद्धि का कारण क्या है? इस वृद्धि का जो खाद्य पदार्थों की वृद्धि महँगाई है, इसका कारण क्या बताया गया? जलवायु परिवर्तन है, जिसमें गर्मी, अनियमित मानसून, असामयिक वर्षा, ओलावृष्टि, अत्यधिक वर्षा और ऐतिहासिक सूखे की परिस्थिति या परिस्थितियाँ शामिल हैं।
इसके अतिरिक्त नौकरियाँ या रोजगार के बारे में क्या कहा गया है? सर्वेक्षण के अनुसार लगभग आधे भारतीय कॉलेज से निकलते ही, आधे भारतीय जो हैं वो कॉलेज से निकलते ही तुरंत रोजगार के योग्य नहीं होते हैं। ठीक है, अभी एक सर्वेक्षण आया है, एक रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत के विश्वविद्यालयों से पास आउट जो ग्रेजुएट हैं उसके इक्यावन, फिफ्टी वन परसेंट लोग जो हैं वो नौकरियों के लायक नहीं होते हैं। ठीक है, तो बढ़ते श्रम बल को इस्तेमाल करने के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था को 2030 तक गैर कृषि क्षेत्र में प्रति वर्ष औसतन 78.5 लाख रोजगार सृजन करने की आवश्यकता बताई गई है इसमें। वहीं क्षेत्रवार रोजगार के बारे में बात करें तो सर्विस सेक्टर जो है, सर्विस सेक्टर वो नौकरियाँ देने में अग्रणी बना हुआ है। वहीं निर्माण क्षेत्र भी अधिक संख्या में रोजगार सृजन कर रहा है। खराब लोन के कारण पिछले दशक में पिछले दशक में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में नौकरियों की कमी देखी गई। हालाँकि फाइनेंशियल ईयर 2022 के बाद से इसमें सुधार हुआ है। चीन के संबंध में क्या कहा गया है? भारत चीन आर्थिक संबंधों की गतिशीलता अत्यंत जटिल और परस्पर जुड़ी हुई है। सर्वेक्षण में आगे बताया गया है कि महत्वपूर्ण और दुर्लभ भू खनिजों के उत्पादन और प्रसंस्करण पर चीन का लगभग एकाधिकार पहले ही वैश्विक चिंता का कारण है। इसका भारत के नवीन नवीकरणीय ऊर्जा कार्यक्रम पर भी काफी प्रभाव पड़ेगा। वहीं बाहरी संतुलन के बारे में, वस्तुओं की वैश्विक मांग में कमी के कारण, वस्तुओं की वैश्विक मांग में कमी के कारण बाहरी संतुलन पर दबाव पड़ा है। हालाँकि सेवा क्षेत्र में हुए बेहतरीन निर्यात की वजह से यह काफी हद तक संतुलित हुआ है। यहाँ कहने का मतलब है वैश्विक मांग में कमी मतलब कि हमारा निर्यात क्या हुआ है, कमजोर हुआ है, कम हुआ है। तो इसको संतुलित किसने किया है? सेवा क्षेत्र में जो बेहतरीन निर्यात हुआ है उसकी वजह से ये संतुलित हुआ है। फाइनेंशियल ईयर 2024 के दौरान चालू खाता घाटा, जो चालू खाता घाटा है वो जीडीपी का 0.7 परसेंट रहा, जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के दौरान जीडीपी के घाटे, जीडीपी के जो घाटा 2 परसेंट था उसकी तुलना में ये सुधार को प्रदर्शित करता है। ठीक है, मतलब 2023 में जो आपका चालू खाता घाटा था वो जीडीपी का 2 परसेंट था, जबकि 2024 में ये जीडीपी का 0.7 परसेंट है, 0.7 परसेंट मतलब सुधार हुआ है। कृषि क्षेत्र के बारे में बात करें तो सर्वेक्षण में, सर्वेक्षण ने यह भी कहा गया है या सर्वेक्षण में यह भी कहा गया है कि सरकार कृषि क्षेत्र को विकास के पहिए के रूप में प्राथमिकता देने की योजना बना रही है। इसके लिए वर्तमान नीतिगत बाधाओं को दूर करने और कृषि क्षेत्र को बेहतर बनाने पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। तो ये कुछ मुख्य बातें थीं आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 की। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।